प्यारे बच्चों, आज हम कक्षा आठ की विज्ञान की वर्कशीट नंबर एक करेंगे। वर्कशीट नंबर एक बच्चों सात अप्रैल की वर्कशीट है। आज हम बच्चों सूक्ष्म जीव के बारे में स्टडी करेंगे। एक दिन अध्यापिका ने बच्चों से उनकी मनपसंद खाने की चीज़ों को लिखने के लिए कहा। पिंकी ने अपने खाने की सूची में इडली, डोसा, छोले भटूरे, दही, चीज़ सैंडविच चीज़ सैंडविच, ढोकला और चॉकलेट लिखा। जब उसकी सूची अध्यापिका ने देखी तो मुस्कुराकर बोली, ऐसा लगता है तुम्हें सब सूक्ष्म जीवों द्वारा बनाई गई खाने की चीज़ें अच्छी लगती हैं। पिंकी खुद को रोक न पाई। उसने पूछा, पिंकी खुद को रोक न पाई, उसने पूछा, यह सूक्ष्म जीव क्या होते हैं? अध्यापिका ने बताया, सूक्ष्म जीव बहुत छोटे जीव होते हैं, उन्हें सूक्ष्म जीव इसलिए कहा जाता है क्योंकि उन्हें देखने के लिए सूक्ष्मदर्शी की ज़रूरत होती है। पिंकी की जिज्ञासा बढ़ गई। उसने पूछा, क्या मेरी सूची में लिखे गई खाने की सभी चीज़ें एक ही सूक्ष्म जीव से बनी हैं? अध्यापिका बोली, नहीं। सूक्ष्म जीव चार प्रकार के होते हैं, जीवाणु, शैवाल, प्रोटोजोआ, कवक। सूक्ष्म जीवों के प्रकार, ये जीवाणु बच्चों, प्रोटोजोआ, ये कवक और ये शैवाल है। तो इस चित्र में आप देख सकते हैं, चारों के चित्र दिए गए हैं। विषाणु बहुत छोटे आकार के जीव होते हैं, लेकिन वे अन्य सूक्ष्म जीवों की तरह नहीं होते। आजकल कोरोना महामारी कोविड नाइन्टीन के नाम के विषाणु से फैली हुई है। तो बच्चों, ये जो है विषाणु जो काफ़ी छोटे होते हैं, इनको सूक्ष्म जीवों की कैटेगरी में शामिल नहीं किया गया है। तो ये कोरोना का आप चित्र देख सकते हैं, ये विषाणु होता है। स्वयं को जांचिए, <clears throat> सूक्ष्म जीव क्या होते हैं, विभिन्न प्रकार के सूक्ष्म जीवों के नाम लिखिए। सूक्ष्म जीव जिन्हें हमें आंखों नहीं से नहीं देख सकते, केवल सूक्ष्मदर्शी की सहायता से देख सकते हैं, उन्हें सूक्ष्म जीव कहा जाता है। देखने, जिन्हें देखने के लिए सूक्ष्मदर्शी की जरूरत होती है उन्हें सूक्ष्म जीव कहते हैं। और इनके एग्जाम्पल आप लिख सकते हैं बच्चों, जीवाणु, शैवाल, प्रोटोजोआ, कवक इत्यादि। तो ये आप लिख सकते हैं। उसके बाद देखिए बच्चों, क्वेश्चन नंबर दो है, सूक्ष्म जीवों द्वारा बनाई गई खाने की चीज़ों के दो उदाहरण दीजिए। तो बच्चों, इनके खाने की जो चीज़ें होती है ये सारी आप लिख सकते हैं, जैसे इडली डोसा होता है, और ब्रेड, छोले भटूरे, दही, सैंडविच, ढोकला, चॉकलेट, ये सारी चीज़ें जो होती हैं वो इनके द्वारा, केक जो होता है वो भी सूक्ष्म जीवों से बना होता है।
दिए गए शब्द ग्रिड में विभिन्न प्रकार के सूक्ष्म जीवों के नाम खोजें और उन पर गोला बनाएं। तो बच्चों आप जैसे बना सकते हैं जीवाणु, सूक्ष्म जीव जीवाणु होता है, प्रोटोजोआ, ये प्रोटोजोआ है, ऐसे आप खोजेंगे इसके अंदर और आप इसको सारणी को अपनी कॉपी में बनाएंगे और विभिन्न प्रकार के जैसे शैवाल, ये शैवाल हो गया, तो आप इस तरह से इनको खोज लें, सारणी को अपनी कॉपी में बनाने, बना लें। क्वेश्चन नंबर चार, अपनी पसंद के भोजन के नाम लिखिए जिन्हें खाने से आपको खुशी मिलती है। आप कुछ भी आप लिख सकते हैं जो सूक्ष्म जीवों जैसे ये, ये भी आप लिख सकते हैं, इडली, डोसा, छोले भटूरे, दही, सैंडविच, ढोकला, चॉकलेट, ये सारे आप लिख सकते हैं, ये सूक्ष्म जीवों द्वारा बने होते हैं। तो बच्चों ये थी आपकी साइंस की वर्कशीट नंबर एक। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।